Hello friends, today we are going to discuss about addition of fractions. Fractions को कैसे ऐड करते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। Hello friends, welcome to my channel digital e school. Let's start. तो हम स्टार्ट करते हैं Addition of fractions कि Fractions को ऐड कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं Addition of like fractions. जो लाइक Fractions होते हैं उन्हें कैसे ऐड करते हैं। लाइक Fractions क्या होते हैं? जिनके डिनोमिनेटर क्या होते हैं, सेम होते हैं। अगर आपको Fractions, टाइप्स ऑफ Fractions के बारे में डिटेल में जानना है तो मैंने इस पर एक वीडियो बना रखी है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि लाइक Fractions को कैसे ऐड करते हैं। Sum of like fractions equal to sum of numerators upon common denominator. क्योंकि लाइक Fractions क्या होते हैं, जिनके डिनोमिनेटर क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो हम डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेते हैं और जो न्यूमरेटर्स होते हैं उन्हें ऐड कर देते हैं। तो इस पे हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो फाइंड द सम, हमें किसका सम फाइंड करना है, one by four plus six by four. तो अब इसे हमें इसका सम निकालना है। ये क्या है, लाइक Fractions, क्योंकि इनके डिनोमिनेटर दोनों के सेम है। तो डिनोमिनेटर हम कॉमन ले लेंगे क्योंकि फोर है और ऊपर जो न्यूमरेटर है उन्हें हम ऐड कर देते हैं। तो वन प्लस सिक्स हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सेवन बाय फोर। तो हमने क्या किया, Fractions को ऐड कर दिया। तो लाइक Fractions को हम ऐसे ऐड करते हैं। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब हमें सम निकालना है इसका eleven by twenty five plus twelve by twenty five. अब ये भी लाइक Fractions है क्योंकि इनके डिनोमिनेटर सेम है, तो हम डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे ट्वेंटी फाइव और ऊपर क्या करेंगे, न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे। तो इलेवन प्लस ट्वेल्व हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे क्योंकि डिनोमिनेटर क्या है, सेम है। तो ये आ जाएगा twenty three by twenty five. एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब हमें सम निकालना है, यहाँ पे तीन Fractions हैं, two by seven plus four by seven plus five by seven. और ये तीनों Fractions क्या है, लाइक Fractions है क्योंकि इनके डिनोमिनेटर सेम है। तो हम डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे सेवन और ऊपर जो न्यूमरेटर्स है उन्हें हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, two plus four plus five, तो ये आ जाएगा इलेवन बाय सेवन। तो लाइक Fractions को हम ऐसे ऐड करते हैं। इनको ऐड करना बहुत सिंपल होता है क्योंकि इनका डिनोमिनेटर क्या होते हैं, सेम होते हैं, तो उसे हम कॉमन ले लेते हैं और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देते हैं। अब आगे हम देखते हैं Addition of unlike fractions. अब हम देखते हैं Addition of unlike fractions. जो अनलाइक Fractions होते हैं उन्हें कैसे ऐड करते हैं। अनलाइक फ्रैक्शन मतलब जिनके डिनोमिनेटर क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं, तो उसे हम कैसे ऐड करते हैं। तो उसे ऐड करने के लिए हमने सबसे पहले क्या करना पड़ता है, we have to find the LCM of denominator. जो डिनोमिनेटर्स होते हैं उनका पहले हम एलसीएम फाइंड आउट करते हैं, फिर उन्हें हम कन्वर्ट करते हैं into like fractions. We convert them into like fractions. फिर हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करते हैं, फिर उन्हें ऐड करते हैं। तो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या है, सम फाइंड आउट करना है किसका, one by two plus five by four का। अब ये क्या है, अनलाइक Fractions है क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर क्या है, डिफरेंट है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर्स का एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। तो टू और फोर का एलसीएम क्या आएगा, फोर। अब एलसीएम कैसे फाइंड आउट करते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं।
तो टू और फोर का एलसीएम क्या आएगा? फोर। अब सेकंड स्टेप क्या है? अब इसे हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले क्या है? वन बाई टू। तो पहले इसे कन्वर्ट करते हैं। अब डिनोमिनेटर क्या है? टू और एलसीएम क्या है? फोर। तो टू को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टू। तो टू को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा one into two upon two into two. तो ये आ जाएगा हमारे पास टू बाई फोर। अब हम फाइव बाई फोर को कन्वर्ट करेंगे। तो फाइव बाई फोर में डिनोमिनेटर क्या है? फोर और एलसीएम क्या है? फोर। तो फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? वन। तो ये हो जाएगा five into one upon four into one. तो ये आ जाएगा फाइव बाई फोर। अब हमने लाइक Fractions में कन्वर्ट कर दिया, अब इन्हें हम ऐड कर देंगे। तो two plus four plus five by four. तो अब क्या है, ये लाइक Fractions में कन्वर्ट हो गए, इन्हें हम ऐड कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर कॉमन ले लेंगे और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे। तो ऊपर टू प्लस फाइव ये आ जाएगा सेवन बाई फोर। तो इस तरह से हम अनलाइक Fractions को ऐड करते हैं। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा। अब हमें सम फाइंड आउट करना है two by three plus one by five plus five by six का। अब ये क्या है, अनलाइक Fractions. तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, we have to find the LCM. हम थ्री, फाइव और सिक्स का एलसीएम फाइंड आउट कर लेते हैं तो वो आएगा थर्टी। अब हम सेकंड स्टेप क्या, इन्हें हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, टू बाई थ्री। अब डिनोमिनेटर क्या है, थ्री। तो थ्री को थर्टी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, टेन। तो टेन को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो two into ten upon three into ten, ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी बाई थर्टी। अब सेकंड क्या है, वन बाई फाइव। अब फाइव डिनोमिनेटर है तो थर्टी से और थर्टी एलसीएम है तो फाइव को थर्टी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स। तो सिक्स को हम वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा one into six upon five into six, ये आ जाएगा हमारे पास सिक्स बाई थर्टी। अब थर्ड क्या है, फाइव बाई सिक्स। अब डिनोमिनेटर है सिक्स और एलसीएम क्या है, थर्टी। तो सिक्स को थर्टी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव। तो फाइव को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा five into five upon six into five. तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी। अब हमने क्या किया, लाइक Fractions में कन्वर्ट कर दिया। अब इन तीनों को हम ऐड कर देते हैं तो ये twenty by thirty plus six by thirty plus twenty five by thirty. अब डिनोमिनेटर कॉमन ले लेंगे और और न्यूमरेटर्स को हम ऐड कर देंगे तो थर्टी ऊपर twenty plus six plus twenty five, तो ये आ जाएगा हमारे पास फिफ्टी वन बाई थर्टी। अब इसे हम फर्दर डिवाइड करेंगे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए, तो थर्टी को फिफ्टी वन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन ट्वेंटी वन बाई थर्टी। तो ये हमारा जो है, हमने क्या किया, अनलाइक Fractions को ऐड किया है। जो पहले वाला एग्जाम्पल था उसमें मैंने सेवन बाई फोर को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं किया है, लेकिन आप उसे डिवाइड करेंगे तो आएगा टू वन बाई फोर। तो अनलाइक Fractions को हम कैसे ऐड करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो डिनोमिनेटर होते हैं उनका एलसीएम फाइंड आउट करते हैं, फिर उसको लाइक Fractions में कन्वर्ट करते हैं, फिर उन्हें ऐड करते हैं। तो अनलाइक Fractions का देख लिया। अब आगे हम देखते हैं कि मिक्स Fractions को कैसे ऐड करते हैं।
अब Addition of fractions में हम देखते हैं एडिशन ऑफ मिक्स Fraction. जो मिक्स Fractions होते हैं उन्हें कैसे ऐड करते हैं। मिक्स Fractions क्या होते हैं? होल नंबर और प्रॉपर Fraction का कॉम्बिनेशन, उसे हम बोलते हैं मिक्स Fraction. तो उन्हें हम ऐड कैसे करते हैं? तो हम उसके लिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमें सम फाइंड आउट करना है two five by seven plus three six by seven. तो अब इन मिक्स Fractions का हमें सम फाइंड आउट करना है। तो अब सम फाइंड आउट करने के दो मेथड्स हैं। मिक्स Fractions को हम दो मेथड से ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट मेथड देखते हैं। उसमें क्या करते हैं, हम जो होल नंबर होते हैं उन्हें अलग कर देते हैं और Fractions को अलग कर देते हैं। अब यहाँ पे होल नंबर क्या है, टू और थ्री, तो हम लिख लेंगे टू प्लस थ्री और प्लस Fractions को अलग से ऐड कर देते हैं, five by seven plus six by seven. तो अब जो होल नंबर है टू प्लस थ्री उसे ऐड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव। और जो Fractions है उन्हें आप देखेंगे तो ये क्या है, लाइक Fractions है, इनके डिनोमिनेटर क्या है वो सेम है। तो हम डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा फाइव प्लस डिनोमिनेटर हम कॉमन ले लेते हैं ऊपर फाइव प्लस सिक्स, तो ये आ जाएगा five plus eleven by seven, तो ये बन गया फाइव इलेवन बाई सेवन। तो इस तरह से हम मिक्स Fractions को ऐड करते हैं। ये फर्स्ट मेथड है। अब हम देखते हैं सेकंड मेथड। अब सेकंड मेथड में क्या होता है कि जो मिक्स Fraction होता है उसे हम पहले हम कन्वर्ट करते हैं इम्प्रॉपर Fraction में, फिर उन्हें हम ऐड करते हैं। तो उसके लिए हम फॉर्मूला क्या होता है, denominator into whole number plus numerator upon denominator. तो अब इन मिक्स Fraction को पहले हम इम्प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट करेंगे, फिर इन्हें ऐड करेंगे। तो टू फाइव बाई सेवन है, इसे हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, seven into two plus five upon seven plus अब दूसरे वाले का क्या होगा, seven into three plus six upon seven. तो ये आ जाएगा हमारे पास seven into two fourteen, fourteen plus five plus seven into three क्या ट्वेंटी वन, तो नीचे सेवन है ऊपर ट्वेंटी वन प्लस सिक्स, तो ये हो जाएगा nineteen by seven plus twenty seven by seven. तो अब ये क्या हो गया, इम्प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट हो गए। अब इन्हें हम ऐड कर देते हैं। अब ये लाइक Fractions हैं क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, तो इसे हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे। डिनोमिनेटर हम कॉमन ले लेंगे और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा nineteen plus twenty seven upon seven, तो ये आ जाएगा हमारे पास फोर्टी सिक्स बाई सेवन। अब इसे हम मिक्स Fraction में कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये आ जाएगा सिक्स फोर बाई सेवन। तो इस तरह से हम मिक्स Fractions को ऐड करते हैं। इसे ऐड, ऐड करने के दो मेथड्स हैं। अब आपको जो कंफर्टेबल लगे आप वो चूज कर सकते हैं। अब हम मिक्स Fraction का एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब ये तो बिल्कुल सिंपल सा एग्जाम्पल था क्योंकि इसके डिनोमिनेटर सेम थे, लेकिन अगर डिनोमिनेटर डिफरेंट हो तो उस केस में हम क्या करेंगे, तो वो वाला एग्जाम्पल हम देखते हैं। अब तो मिक्स Fraction का हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमें सम फाइंड आउट करना है one five by twelve plus two four by nine plus three one by six का। तो अब हमें इसका सम फाइंड आउट करना है। तो इसे इसका हम सम कैसे फाइंड आउट करेंगे, सेकंड मेथड से। मतलब पहले हम क्या करेंगे, मिक्स Fraction को इम्प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसे ऐड करेंगे। तो कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हम डिनोमिनेटर को पहले मल्टीप्लाई करते हैं होल नंबर से, फिर उसका जो रिजल्ट आता है उसमें न्यूमरेटर को ऐड कर देते हैं अपॉन डिनोमिनेटर। तो सबसे पहले क्या है वन फाइव बाई ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा twelve into one plus five upon twelve और सेकंड क्या है? टू फोर बाई नाइन, तो यहाँ हो जाएगा nine into two plus four upon nine. Third क्या है? थ्री वन बाई सिक्स, तो ये हो जाएगा six into three plus one upon six. तो ये आ जाएगा हमारे पास twelve plus five upon twelve plus nine into two कितना होता है? Eighteen, eighteen plus four upon nine plus six into three कितना होता है? Eighteen, eighteen plus one upon six. तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास seventeen by twelve plus twenty two by nine plus nineteen by six. तो हमने क्या किया, पहले मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया। अब आप इसे अगर ध्यान से देखेंगे तो ये क्या है, अनलाइक Fractions हैं, तीनों के डिनोमिनेटर क्या है वो डिफरेंट है। तो अनलाइक Fractions को हम कैसे ऐड करते हैं, सबसे पहला स्टेप क्या होता है कि जो डिनोमिनेटर होते हैं उसका हम क्या करते हैं, एलसीएम फाइंड आउट करते हैं। तो ट्वेल्व और नाइन और सिक्स का हम पहले एलसीएम फाइंड आउट कर लेते हैं, तो क्या आएगा थर्टी सिक्स। और सेकंड स्टेप क्या होता है कि इन्हें हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसके बाद ऐड करते हैं। तो इसे हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करते हैं, फिर ऐड करेंगे। तो सबसे पहले क्या है सेवनटीन बाय ट्वेल्व। अब ट्वेल्व डिनोमिनेटर है और एलसीएम क्या है थर्टी सिक्स, तो ट्वेल्व को थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा थ्री। तो थ्री को हम सेवनटीन और ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा seventeen, seventeen into three upon twelve into three plus second क्या है ट्वेंटी टू बाई नाइन, डिनोमिनेटर क्या है नाइन और एलसीएम क्या है थर्टी सिक्स। तो नाइन को हम थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा फोर। तो फोर को हम ट्वेंटी टू बाई नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा twenty two into four upon nine into four plus third क्या है नाइनटीन बाई सिक्स, डिनोमिनेटर क्या है सिक्स और एलसीएम क्या है थर्टी सिक्स। तो सिक्स को थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा सिक्स। तो सिक्स को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा nineteen into six upon six into six. तो ये हमारे पास क्या आएगा seventeen into three upon twelve into three क्या आएगा हमारे पास fifty one by thirty six plus twenty two into four upon nine into four क्या आएगा eighty eight by thirty six plus nineteen into six upon six into six one hundred fourteen upon thirty six. तो ये क्या हो गया लाइक Fractions में कन्वर्ट हो गई, सबका डिनोमिनेटर सेम है तो इसे हम ऐड कर देते हैं। अब हम डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे थर्टी सिक्स और न्यूमरेटर्स को क्या करेंगे हम ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा fifty one plus eighty eight plus one hundred fourteen, तो ये आएगा हमारे पास two hundred fifty three upon thirty six. अब इसे हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे, थर्टी सिक्स को टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा सेवन वन बाय थर्टी सिक्स। तो हमने ये क्या किया, मिक्स Fractions को ऐड कर दिया, हमने सेकंड मेथड से इसे ऐड किया है। तो अब लाइक Fractions को कैसे ऐड करते हैं, अनलाइक Fractions को कैसे ऐड करते हैं और मिक्स फ्रैक्शन को कैसे ऐड करते हैं हमने देख लिया। अब आगे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं जो मिक्स एग्जाम्पल होगा, तो वो लास्ट हम एग्जाम्पल देखते हैं। तो अब हम देखते हैं कुछ मिक्स एग्जाम्पल्स। तो we have to find the sum. तो हमें किसका सम फाइंड आउट करना है, one five by two plus seven plus four by five का। तो इनका हमें सम निकालना है। अब इसमें एक मिक्स फ्रैक्शन है, तो पहले हम क्या करेंगे, मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, फिर उन्हें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, मिक्स फ्रैक्शन क्या है, वन फाइव बाई टू।
तो उसको हम कैसे कन्वर्ट करते हैं इम्प्रॉपर Fraction में? हम डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं होल नंबर से, उसका जो रिजल्ट आता है उसमें न्यूमरेटर को ऐड करते हैं अपॉन डिनोमिनेटर। तो ये क्या हो जाएगा? Two into one plus five upon two plus अब यहाँ पे सेकंड में क्या है? सेवन। सेवन क्या है? न्यूमरेटर। अब डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो बाय डिफॉल्ट हम क्या मान लेते हैं? वन। तो ये हो जाएगा seven by one plus four by five. अब two into one two, two plus five seven, तो ये हो जाएगा seven by two plus seven by one plus four by five. अब इन Fractions को हम ऐड करेंगे। बट ये कौन से Fractions है? ये हैं अनलाइक Fractions. और अनलाइक Fractions को हम कैसे ऐड करते हैं? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम जो डिनोमिनेटर होता है उसका एलसीएम फाइंड आउट करते हैं। तो टू वन फाइव का एलसीएम क्या आएगा? टेन। और सेकंड स्टेप क्या होता है कि हम इन्हें लाइक Fractions में कन्वर्ट करते हैं। अब हम क्या, तो अब हम क्या करेंगे, हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है? सेवन बाय टू। तो डिनोमिनेटर क्या है? टू। तो टू को जब, और एलसीएम क्या है? टेन। तो टू को हम जब टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? फाइव। तो फाइव को हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और टू से, तो ये हो जाएगा seven into two, sorry seven into five upon two into five plus second fraction क्या है? सेवन बाय वन। डिनोमिनेटर क्या है? वन और एलसीएम क्या है? टेन। तो वन को टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टेन। तो टेन को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा seven into ten upon one into ten plus third क्या है? फोर बाय फाइव। डिनोमिनेटर क्या है? फाइव और एलसीएम क्या है? टेन। तो फाइव को टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टू। तो टू को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा four into two upon five into two. तो seven into five upon two into five क्या होगा? Thirty five by ten plus seven into ten upon one into ten क्या हो जाएगा? Seventy upon ten plus four into two upon five into ten two क्या हो जाएगा? एट बाई टेन। तो अब ये क्या हो गए? लाइक Fractions में कन्वर्ट हो गए। अब इन्हें हम ऐड कर देते हैं। तो ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे? डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे और ऊपर न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा thirty five plus seventy plus eight. तो इनको ऐड करेंगे तो क्या आएगा? One hundred thirteen upon ten. अब इसे हम मिक्स Fraction में कन्वर्ट कर देते हैं। टेन को हम वन हंड्रेड थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? इलेवन थ्री बाय टेन। तो ये हमारा सॉल्व हो गया। अब हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब हमें किसका सम फाइंड आउट करना है? Five by six plus two one by two का। अब इसमें भी एक मिक्स Fraction है तो उसे हम क्या करेंगे? पहले इम्प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट करेंगे और इम्प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं? डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं होल नंबर से, उनका जो रिजल्ट आता है उसमें न्यूमरेटर को ऐड कर देते हैं अपॉन डिनोमिनेटर। तो फाइव बाई सिक्स तो एज इट इज आ जाएगा, तो प्लस ये क्या हो जाएगा? Two into two four, four plus one five, तो फाइव बाई टू।
अब ये क्या है? अब इनको ध्यान से देखें तो ये क्या है? अनलाइक Fractions हैं। तो अनलाइक Fractions को हम कैसे ऐड करते हैं? पहले हम क्या करते हैं? डिनोमिनेटर का एलसीएम फाइंड आउट करते हैं, फिर उसको लाइक Fraction में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसे ऐड करते हैं। तो सिक्स और टू जो है इसका एलसीएम क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा। अब इनसे हम लाइक Fractions में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले क्या है? फाइव बाय सिक्स। डिनोमिनेटर क्या है? सिक्स और एलसीएम क्या है? ट्वेल्व। तो सिक्स को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टू। तो टू को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा five into two upon six into two plus second क्या है? Five by two. Two denominator है और एलसीएम क्या है? ट्वेल्व। तो टू को हम जब ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? सिक्स। तो सिक्स को हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा five into six upon two into six. अब five into two upon six into two क्या हो जाएगा? Ten upon twelve plus five into six upon two into six क्या हो जाएगा? थर्टी बाई ट्वेल्व। अब ये लाइक Fractions में कन्वर्ट हो गए, इन्हें हम ऐड कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे? डिनोमिनेटर को कॉमन ले लेंगे और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देंगे। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व और ऊपर टेन प्लस थर्टी, तो ये आ जाएगा फोर्टी बाय ट्वेल्व। अब इसे हम मिक्स Fraction में कन्वर्ट कर लेते हैं। ट्वेल्व को हम फोर्टी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? थ्री फोर बाय ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमारे एग्जाम्पल्स कंप्लीट हो गए। आज हमने क्या देखा कि लाइक Fractions, अनलाइक Fractions और मिक्स Fractions को कैसे ऐड करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपको साइंस और मैथ्स के रिलेटेड वीडियोस देखनी हो तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.